Hey guys welcome to my UXD training और दोस्तों इस tutorial में आपको मैं Sketch 45 का जो न्यू अपडेट आया उसके बारे में आपको आ, बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप फुल वॉच करेंगे और जो नए फीचर हैं sketch app में 45 वर्जन में वो आप समझने का कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस फीचर में चार अपडेट आए हैं मेजर जो कि आपको मैं बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला पॉइंट जो है, फर्स्ट पॉइंट जो है वो है कलर का जो पैलेट था Sketch में उसे अपडेट कर दिया गया है और उसमें आप एक कस्टम नेम फील्ड जो है आप दे सकते हैं, जो कि आप अपडेट देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या अपडेट हुआ है। फर्स्ट अपडेट जो हुआ है, plugin now update automatically within Sketch and we will disable incompletable incompatible plugins they don't break Sketch. दोस्तों बहुत सारे Sketch का जो थर्ड प्लगइन था तो उसे अपडेट करने के लिए आपको ये पता नहीं होता था कि ये प्लगइन Sketch 45 में या कोई और भी अपडेट आया है। तो दोस्तों Sketch 45 में ये फीचर आपको मिलेंगे, जो भी प्लगइन आपने इंस्टॉल कर रखा है और यदि आपको वो प्लगइन 45 को सपोर्ट करता है Sketch 45 को, और यदि वो अपडेट प्लगइन होता है तो ऑटोमेटिक आपको जब प्लगइन में जाएंगे Sketch 45 का तो वहाँ पे अपडेट का नोटिफिकेशन आ जाएंगे और वहाँ से आप डायरेक्टली Sketch के प्लगइन को अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो भी Sketch प्लगइन में मान लिए कि आपने 10 प्लगइन इंस्टॉल कर लिया है, जैसे कि क्राफ्ट है या Sketch मेजर है या ग्रिड है, Sketch ग्रिड है या बहुत सारे ऐसे प्लगइन हैं जिसे इंस्टॉल किया है और इंस्टॉल करने के बाद आ, कोई अपडेट आया है तो वहाँ पे आप डायरेक्ट अपडेट कर सकते हैं। और जो Sketch 45 के लिए सपोर्ट नहीं कर रहा है और अपडेट नहीं आया है तो वो डिसेबल होंगे ऑटोमेटिक। और जब वो प्लगइन अपडेट करता है उसका क्रिएटर या जो डेवलपर होते हैं डेवलपमेंट करता है तो आपके पास Sketch में ऑटोमेटिक वो अपडेट आ जाएंगे और उसे आपको अपडेट कर देना है, जो कि आप Sketch के प्लगइन फोल्डर में जा कर के ये देख सकते हैं। The colour pop over, second point जो है कलर का जो पॉप ओवर था, scroll and the colour picker is now collapsible. Colour जो पीकर था उसमें आप क्रिएट कर सकते हैं, कस्टम कलर का नेम भी डिफाइन करते कर सकते हैं, जैसे कि आप फोटोशॉप या इलस्ट्रेटर में करते थे उस तरह से आप कलर का नेम भी डिफाइन कर सकते हैं Sketch में। और सबसे बड़ी बात है कि जो कलर हैं, अगर आपने बहुत सारे एसेट्स कलर का क्रिएट कर रखे हैं और आपके पास मल्टीपल रो आ गए हैं या कॉलम या बहुत सारे एसेट क्रिएट कर दें तो आप scrollable और कोलैप्सेबल बना सकते हैं, उसको एक्सपेंड और कोलैप्स भी कर सकते हैं। थर्ड पॉइंट है we have made some useful improvement to snapping. दोस्तों वेक्टर जैसे कि देखे होंगे इलस्ट्रेटर में या आप फोटोशॉप में, उसी तरह से यहाँ भी एक स्नैपिंग वाला पॉइंट है। जैसे ही आप कोई क्रिएट करते हैं वेक्टर आर्ट तो वहाँ पे ऑटोमेटिक आपको स्नैपिंग जो है ऑप्शन वहाँ पे ग्रिड जो स्नैप का ग्रिड है वहाँ पे आपको शो कर देगा कि यहाँ से आपको मैच करना है या नहीं। जैसे ही आपका वो पॉइंट एंकर पॉइंट जो आर्ट का है वहाँ पे आपको एक स्नैपिंग वाला ग्रिड दिखा देगा। तो ये अपडेट है। उसके बाद आपका बहुत सारे ऐसे कीबोर्ड शॉर्टकट हैं जिन्हें अपडेट किया गया है। तो दोस्तों ये है बेटर प्लगइन मैनेजमेंट, जिसमें आप देख सकते हैं कि Sketch 45 का ये लुक एंड फील है, जहां कि आप प्लगइन फोल्डर में जब जाते हैं प्रीफ्रेंस मेनू में, जब Sketch के प्रीफ्रेंस में जाएंगे तो प्रीफ्रेंस में जाने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रनर है प्लगइन और Sketch ग्रिड मास्टर है, Sketch फोकस है। तो आप देख रहे हैं कि Sketch का जो रनर है ऑटोमेटिक अपडेट हो रहा है और सेकेंड वाला वेटिंग में है। अगर उसे भी Sketch ग्रिड मास्टर को अपडेट करना है तो यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। और जो Sketch अभी तक उसके लिए कंपेटेबल नहीं है तो वहाँ पे आपको डिसेबल वो प्लगइन शो करेंगे। तो दोस्तों ये सबसे बड़ी अपडेट हुई है Sketch मेजर में फोर्टी सॉरी Sketch 45 में कलर्स का और प्लगइन्स का, जो कि प्लगइन्स अपडेट हो जाता था बैकएंड पे, लेकिन आपको पता नहीं होता था कि ये Sketch का प्लगइन अपडेट हुआ है। लेकिन अब आपको प्लगइन के थ्रू, इस Sketch प्लगइन के थ्रू ऑटोमेटिक इस विंडो में आपको दिखाई देगा कि कौन सा प्लगइन का अपडेट आया है और नोटिफिकेशंस भी आपके आ जाएंगे। और यहाँ से अगर आपको टोटल अपडेट करना है तो आप जितने भी प्लगइन ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखे हैं उसमें अपडेट ऑल का बटन प्रेस करने पे ये आप अपडेट कर सकते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं कि एन इम्प्रूवमेंट कलर पॉप ओवर है यहाँ पे, जो कि आपको मैं दिखा रहा हूँ कि यहाँ से कलर का बहुत सारे आर्ट बोर्ड यहाँ पे बहुत सारे कलर क्रिएट किए गए हैं सेट्स, और इसमें आप नेमिंग कस्टम दे सकते हैं किसी भी कलर कोड को। और यहाँ पे एक्सपेंड ग्लोबल जो कलर के साइड में जो ड्रॉप डाउन मेनू है वहाँ से एक्सपेंड और कोलैप्स कर सकते हैं। तो ये है कलर प्लेट का अपडेट। और इम्प्रूवमेंट में आप अगर देखते हैं तो स्नैपिंग इन द वेक्टर में आप देख रहे हैं कि एक्स वाई में जब आप यहाँ पे जाते हैं ऑटोमेटिक एक स्नैक ग्रिड दिखाई देता है, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हैं।
यहाँ पे अपडेट इस तरह का 45 में किया गया है। तो ये बहुत ही डिजाइनर के लिए, UI ux designer के लिए आ, मेन फीचर है, इम्पोर्टेंट फीचर है, जिसके माध्यम से आप शॉर्टली आर्ट बोर्ड को या आइकन्स या कोई भी शेप को क्रिएट कर सकते हैं। उसमें आपको ये हिंट देता है गाइडलाइन कि इस तरह से आप यहाँ से स्नैपिंग कर सकते हैं। तो ये ऑटोमेटिक आपको पूरे पॉइंट को स्टेट में दिखा रहा है कि यहाँ से यहाँ तक मर्ज करना है। मोर कंसिस्टेंट मेनू में आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन अपडेट किया गया है। तो दोस्तों इस तरह से बहुत सारे अपडेट हुआ है जो कि आप इस पॉइंट में रीड कर सकते हैं वीडियोज को स्टॉप करके। तो यहाँ से ये सारे के सारे पॉइंट शॉर्टकट्स भी कुछ इम्प्रूव किया गया है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों ये जो अपडेट हुआ Sketch 45 का, ये एक डिज़ाइनर के लिए बहुत ही वैल्यूएबल पॉइंट है और आ, ये आपको अगर आप design क्रिएट करते होंगे तो बहुत ही हेल्प करने वाला है। तो दोस्तों वीडियोज़ अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इस वीडियोज़ को लाइक कर दें। लाइक आप लोग नहीं करते हैं प्लीज़ वो आप एक सेकेंड भी नहीं लगता, आप वीडियोज़ को लाइक कर सकते हैं। अगर आप देख रहे हैं तो आपको कुछ न कुछ तो आपको बेनिफिट हुआ होगा इस वीडियो से। तो दोस्तों हमारे चैनल को यदि आप नए चैनल हैं, नए यूज़र हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और उसके बाद यदि आपको कोई इस वीडियो से रिलेटेड या किसी भी वीडियो से रिलेटेड आपको फीडबैक है तो उसके कमेंट बॉक्स में आप टाइप करेंगे, मैं आपको फ्रिक्वेंटली रिप्लाई देने का कोशिश करूंगा। और मैं दोस्तों कैसे आप UI ux के कैरियर को चेंज कर सकते हैं, कैसे एडवांस लेवल पे आ सकते हैं, यदि आप बिगिनर हैं, स्टार्ट कर रहे हैं कैरियर मोबाइल एप्लीकेशन या वेबसाइट में और सॉफ्टवेयर कंपनी में आपको डेवलप करना है तो कैसे कर सकते हैं, ये सारे के सारे पॉइंट मैं आपको हिंदी में प्रोवाइड करता हूँ। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि हमारा वीडियो आपको बहुत ही कैरियर के लिए हेल्प करेगा। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियोज़ को लाइक करना न भूलेंगे। और सोशल मीडिया पर अगर आपको लगता है कि बेटर वीडियोज़ हैं तो ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।